हेलो फ्रेंड्स, तो अब हम बात करेंगे इसमें अपने prodrug यानी कि सेकंड पार्ट के बारे में। तो prodrug कैसे होता है सारी कहानी हम इसमें समझेंगे। बाकी आपने अगर पार्ट वन नहीं देखा हो जाके जरूर देख लेना, इंट्रो वगैरह सब उसमें बता दिया था, ठीक है। तो इसमें डायरेक्टली हम बात करेंगे prodrug के बारे में, जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स होंगी वीडियो की या कुछ भी वो आपको डायरेक्टली कमेंट्स में मिल जाएंगी। तो क्वेश्चन हम देखें यहाँ पर, तो सेकंड हमारा क्वेश्चन जो यूनिट सेकंड हमारी चल रही थी उसका सेकंड क्वेश्चन बनता है write a short note on basic concept and application of prodrug design. तो वैसे मैंने शॉर्ट नोट लिखा था, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बाद में भी देखा गया, तो इसको हम थोड़ा सा लॉन्ग में पढ़ेंगे क्या होता है कैसे, चलिए समझते हैं। तो देखो जो हमारा prodrug है, अगर आप लोगों ने Pharmacology पढ़ी हो फोर्थ सेम की, तो उसमें जब हम मेटाबॉलिज्म के बारे में पढ़ते हैं तो उस टाइम आपने prodrug के बारे में पढ़ा होगा। तो वहाँ पर prodrug से हमने क्या सीखा कि कोई कुछ ऐसे ड्रग होते हैं जिनको हम जब बॉडी में देते हैं तो वो उस टाइम पर क्या होते हैं, इनएक्टिव होते हैं, यानी कि अपना कोई भी असर नहीं दिखा रहे होते हैं। लेकिन जब वो हमारी बॉडी में अंदर चले जाते हैं, उसकी मेटाबॉलिज्म हो जाती है, उसके बाद वो एक्टिव हो जाते हैं। तो ऐसे ड्रग जो हम जब दे रहे हैं बॉडी में उस टाइम पर वो इनएक्टिव है, लेकिन बॉडी में जाने के बाद वो एक्टिव हो जाते हैं। ऐसे ड्रग को हम क्या बोलते हैं, prodrug बोलते हैं। तो सिंपल prodrug को अगर डिफाइन करें तो बोल सकते हैं कि these are those drug which are basically pharmacological inactive, यानी कि जब स्टार्टिंग होते हैं फार्म इनएक्टिव होते हैं, लेकिन when they introduce into body, यानी कि जब वो अपनी बॉडी में इंट्रोड्यूस किए जाते हैं उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाते हैं फार्माकोलॉजिकल एक्टिव बॉडी में, यानी कि उसके बाद वो एक्टिव हो जाते हैं किसके द्वारा, किसी भी रिएक्शन के द्वारा, या तो वो मेटाबॉलिज्म हो, मेटाबॉलिज्म में आपने पढ़ा था फेज़ वन फेज़ टू की रिएक्शन होती है, फिर ग्लूकोरोनिक ऑक्सीडेशन, हाइड्रोलिसिस, ये सारी रिएक्शन होती हैं, या फिर कोई भी एंजाइमेटिक एक्शन के द्वारा, यानी कि जो एंजाइम्स भी हमारे यूज़ होते हैं मेटाबॉलिज्म में, तो उन एंजाइम की मदद से वो हमारा क्या हो जाता है, एक्टिव हो जाता है। तो इस तरह आप यहाँ prodrug की डेफिनेशन और वो चीज़ आप समझ गए होंगे। अब समझो इसको थोड़ा सा डायग्रामेटिकली, ये मैंने रफ बनाया, आप चाहो तो इसको बनाओ, ना चाहो तो बिल्कुल मत बनाओ। तो लेट करो कि किसी को कोई टैबलेट देनी है, तो ये टैबलेट हमारी क्या इनएक्टिव फॉर्म में अभी, तो जब हमने इसको बॉडी में दिया तो अभी इसने क्या किया, कोई भी रिस्पॉन्स नहीं दिया। अब बॉडी में पहुंच गई, अब बॉडी में पहुंचने के बाद बॉडी के अंदर होंगी कुछ एंजाइमेटिक रिएक्शन एक्शन होगी या कोई मेटाबॉलिज्म होगी, और अब ये जो हमारी ड्रग है वो हमारी क्या हो जाएगी, एक्टिव हो जाएगी। देखो रेड लाइट जल गई, तो अब ये हमारा हो गया फार्माकोलॉजिकली एक्टिव ड्रग। तो अब जब ये बॉडी के अंदर ही ऑलरेडी, तो अब ये हमारी बॉडी को रिस्पॉन्स देगा और जो भी इसका असर होगा वो हमारी बॉडी पे आ जाएगा। देखो रेड लाइट एक्टिव था तो अब बॉडी भी हमारी क्या हो गई, एक्टिव हो गई, और जो भी असर होगा वो अपना यहाँ दिखाएगी। एग्जाम्पल के लिए जैसे एस्प्रिन है, तो एस्प्रिन को जब दिया जाता है तो स्टार्टिंग में वो मतलब एकदम एक्टिव नहीं होती, बाद में वो सैलिसिलिक एसिड में जाके कन्वर्ट होगी और उसके बाद वो हमारी बॉडी में जाके अपना जो भी असर होगा वो यहाँ पर दिखाती है। तो इस तरह हमारी ये ड्रग काम करती हैं। तो prodrug क्या होता है बेसिक, यहाँ पर आप मतलब एक डेफिनेशन लिख सकते हो। अब थोड़ा सा और हम डीपली चलते हैं कि आखिर ये होता क्या है। तो अब यहाँ पर हम समझेंगे इसका basic concept. अब basic concept में अगर हम डिफाइन करें सिंपली तो बोल सकते हैं कि these are those drug simply whose are inactive during administration या बिफोर एडमिनिस्ट्रेशन, यानी कि जब हम उसको एडमिट कर रहे हैं बॉडी में, जब अंदर ले रहे हैं बॉडी में, तो उस टाइम पर वो हमारी इनएक्टिव है। या हम सिंपल बोलें तो आउटसाइड द बॉडी, बॉडी के बाहर जब वो ड्रग रखी हुई है तो वो इनएक्टिव है, बॉडी में जाने के बाद वो एक्टिव हो रही है। तो ये सिंपल हमारा हो गया। अब हम समझते हैं कि क्यों आखिर इसकी हमें ज़रूरत क्या पड़ी, ऐसा क्या मतलब ऐसी क्या आफत आ गई कि भाई हमको कोई भी ड्रग था उसको इनएक्टिव फॉर्म में बॉडी में लेना पड़ा, क्योंकि सब जानते हैं भाई इनएक्टिव है तो बॉडी में काम कैसे करेगी। तो इसके पीछे रीज़न पड़ा कि कुछ कुछ हमारे ऐसे ड्रग्स थे जिनकी जो प्रॉपर्टीज़ थी वो हमारे लिए अनडिज़ायरेबल थी, यानी कि हमको चाहिए नहीं थी, या तो अनडिज़ायरेबल थी या कुछ ऐसी थी जिनके मतलब हमको उन्हें चेंज करना ही करना पड़ेगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए कुछ फिजिको केमिकल प्रॉपर्टीज़ हो गई। अब एग्जाम्पल समझ लो, इसमें मान लो कोई ड्रग की सॉल्युबिलिटी बहुत बुरी है। अब सॉल्युबिलिटी समझो ऐसे, तो देखो आप लोग जानते हैं कि कोई भी हमारी जो मेम्ब्रेन है वो मोस्टली लाइपोफिलिक नेचर की होती है। अब मान लो कोई ड्रग हमारा है वो हाइड्रोफिलिक नेचर का है, एकदम प्योर हाइड्रोफिलिक है, तो क्या वो हमारा इसको क्रॉस कर पाएगा? भाई नहीं कर पा रहा, क्योंकि कुछ ज़्यादा ही हाइड्रोफिलिक है, थोड़ा सा बड़ा भी है, तो वो जो पोरिन्स होते हैं उनमें से क्रॉस नहीं कर पा रहा। तो उस टाइम पर आप क्या करेंगे यहाँ पर कि हम इस ड्रग के साथ कुछ और चीज़ ऐसी करेंगे कि इसको इसके साथ हम क्या करेंगे, इसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ाएंगे, और जब इसकी सॉल्युबिलिटी बढ़ जाएगी तो ये ईजिली हमारा इसको क्रॉस कर पाएगा। तो जब हम इसको यहाँ पर हमने ऐसा किया तो अब ये क्या करेगा, इनएक्टिव हो जाएगा, यानी कि ये अंदर गया तो इनएक्टिव है। इनएक्टिव मतलब क्या है, मान लो हमने इसके ऊपर कोई कोटिंग कर दिया, कुछ ऐसा कर दिया जिससे ये ड्रग हमारा इसके अंदर चला जाए और कोई असर भी ना दिखाए, मतलब ख़राब ना हो। अब ये अंदर पहुँच गया, इसी के लिए हमको चाहिए होता है। तो अब इसके अंदर की जो भी चीज़ होगी वो हमारी हट जाएगी, मतलब जो बाहर की चीज़ है जिसने इसको इनएक्टिव बनाया वो हमारी हट जाएगी, और जो हमारा एक्टिव ड्रग है वो हमारा बेसिकली यहाँ पे तैयार हो गया। तो हमने क्या किया बेसिकली कि हमने इस ड्रग को प्रो ड्रग में कन्वर्ट कर दिया और उसके बाद हमने इसकी प्रॉपर्टी को सुधार दिया, इंप्रूव कर दिया, और अब ये ड्रग जो है वो हमारे काम आ रहा था। पहले तो काम ही नहीं आ रहा था क्योंकि ये भाई एंटर कर ही नहीं रहा था, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हाइड्रोफिलिक था। तो यहाँ पर आप बेसिकली ये समझे कि कोई भी जो prodrug है ना वो बेसिकली हम तब यूज़ करते हैं जब हमको किसी भी ड्रग की कोई डिज़ायर्ड प्रॉपर्टी चाहिए होती है, यानी कि जब वो अनडिज़ायरेबल होती है तो उसकी हमें जब डिज़ायर्ड चाहिए होती है, हमें वो ठीक करना होता है, इंप्रूव करना होता है, तब हम उसको एज ए prodrug यूज़ करते हैं। अब जैसे एग्जाम्पल के लिए और यहाँ ले लो, उसकी काइनेटिक प्रॉपर्टी में भी बहुत सारी होती हैं, थेराप्यूटिक एफिकेसी भी बहुत होती है। अब ले लो कोई एसिड रेजिस्टेंस है, अब मान लो कोई ऐसी दवा है जिसको आप खा रहे हो तो वो पेट में जाके मतलब एसिड के संपर्क में आके तुरंत वो क्या हो जाएगी भाई, एच होता है पेट में तो वो खराब हो जाएगी, डिग्रेड हो जाएगी। तो उस टाइम पर क्या करें, उस टाइम पर हम कुछ ऐसी ड्रग देंगे जो पेट में जाके मतलब कुछ भी उसका ना बिगड़े और वो इनएक्टिव रहेगी। अब क्या होगा, जैसे उसकी मेटाबॉलिज्म होगी वो हो जाएगा हमारा एक्टिव। अब एक्टिव होने के बाद वो ब्लड में पहुंच जाएगी, क्योंकि लीवर से कहाँ पहुंचेगा, ब्लड में मेटाबॉलाइज हो गए, तो अब वो अपना असर दिखाएगा और पेट से भी बच गया और उसने अपना काम भी दिखा दिया। तो इस तरह हमारी कुछ जो दवाई काम करती हैं वो होती हैं prodrug. आप अगर नाम से ही समझना होगा तो प्रो कहते हैं ना भाई, वो प्रो लेवल का बंदा है, एकदम प्रो ही है भाई, खतरनाक है। तो उसी तरह ये जो हमारे ड्रग है ना, ये भी हमारे प्रो हैं, यानी कि कुछ अलग हटकर है, नॉर्मल से अलग हटकर है। तो prodrug का I hope आप लोग यहाँ बेसिक फंडा समझ गए होंगे। वही सारी बातें लिखी हैं इंप्रूव करने के लिए प्रॉपर्टीज़ को, ये सारी चीज़ें। कोई बैरियर को अगर क्रॉस नहीं कर पा रहा, जो मैंने बताया, मान लो कोई मेम्ब्रेन को क्रॉस नहीं कर पा रहा तो उसको क्रॉस कर सके आराम से, ये सारी चीज़ें, और उसकी टॉक्सिसिटी कम करने के लिए, इरिटेशन कम करने के लिए, यही सारी बातें जो मैंने आपको बता दी, सिंपल है। अब समझते हैं हम उसकी डिज़ाइन, यानी कि मैंने देखा बहुत लोग क्या करते हैं, जो basic concept है तो वो किसका है, prodrug design का है। तो आखिर हम उसको डिज़ाइन कैसे करते हैं, इस चीज़ को मिस कर देते हैं, उसी को हम यहाँ पे थोड़ा सा अच्छे से समझते हैं। तो देखो prodrug जो है, अगर इसको हम नाम से समझे तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है। पहला हमारा आता है प्रो, दूसरा हमारा आता है ड्रग। अब प्रो का मतलब होता है मोइटी, या कोई भी हम इसको प्रो मोइटी बोल सकते हैं। तो मोइटी क्या होती है एक्चुअल में, मोइटी एक इनएक्टिव कंपाउंड होती है, और ये इनएक्टिव क्या करती है कि हमारा जो ड्रग है उसको भी इनएक्टिव कर देगी, और उसके बाद जो भी उसकी अनडिजायरेबल प्रॉपर्टी है उसको इंप्रूव करेगा। कैसे, नहीं समझे, चलो ऐसे समझते हैं। लेट करो कोई भी हमारा ड्रग है और वो इसको फिजियोलॉजिकल बैरियर है, इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा है, भाई बहुत प्रॉब्लम नहीं कर पा रहा क्रॉस। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम यूज़ करेंगे एक प्रोमोइटी का, जो बेसिकली इनएक्टिव होगा, क्योंकि हमें अभी उसका असर नहीं चाहिए। तो ये इनएक्टिव है। अब क्या किया, ये इस ड्रग के साथ बॉन्ड बना लेगा। अब इसके साथ जब बॉन्ड बन गया तो ये हमारा इसको ईजिली क्रॉस कर सकेगा। और जब ईजिली क्रॉस कर गया तो ड्रग और प्रोमोइटी ये अंदर आ गए। अब जो प्रोमोइटी है वो हमारी अलग हो जाएगी और जो ड्रग है वो हमारा अलग हो जाएगा। अब ये अलग कैसे हुए, ये हमारे हुए किसी एंजाइमेटिक एक्शन या फिर कोई भी बायो ट्रांसफॉर्मेशन या फिर मेटाबॉलिज्म के द्वारा। कन्फ्यूजन लग रहा है, चलो एक देसी एग्जाम्पल समझते हैं। मान लो कहीं पर एक नाइट क्लब है, रात का भी क्लब है, और यहाँ पर एक लड़का है वो मस्त जा रहा है उसमें, लेकिन भाई तुम्हें पता है कि जो अठारह साल से छोटे या जो बच्चे होते हैं उनको ऐसे ही भगा देते हैं कि भाई एंट्री नहीं मिलेगी उसको नहीं। जैसे आपने देखा होगा सेक्रेड गेम में उसको भाई एंट्री नहीं देते, बाद में आता है रुपये लेके, भिखारी नहीं है अपन, बहुत पैसा है मेरे पास, बहुत पैसा है। ऐसे ही मान लो कि ये लड़का था तो इसको यहाँ पे एंट्री नहीं दी, गार्ड्स वगैरह से उसने एंट्री नहीं दी, बिल्कुल ही नहीं एंट्री बैन कर दी। तो अब यहाँ पर क्या आ गया, ये गया किसी अपने जान पहचान वाले को बुलाने, और यहाँ पर ये अपने एक बड़े बॉस को लेके आया जो काफ़ी ज़्यादा मतलब पैसे वाला और अमीर लोग था। तो अब जब ये इसके साथ इसने बॉन्ड बना लिया एक साथ, और जब ये यहाँ पे आए तो भाई अब हिम्मत है गार्ड की कि वो रोक सकें, क्योंकि इसने वही डायलॉग मार लिया नवाज सिद्दीकी वाला कि बहुत पैसा है मेरे पास, भिखारी नहीं है, बंदूक दिखा दी। तो ईजिली क्या किया कि इसने इसको भी साथ में यहाँ पर एंट्री दिला दी। अब यहाँ पर जब दोनों एंट्री कर गए तो अब भाई इसको तो काम नहीं था, केवल एंजॉय तो इसको करना था, ये अपना काम कर रहा था, काम छोड़ के आया। तो ये क्या होगा, ये अपना वापस आ जाएगा या वहीं पे कहीं और मतलब शिफ्ट हो जाएगा। मेन जो फंडा था वो था कि हमारा जो ड्रग था उसको यहाँ पर अंदर पहुँचा दिया इसने सही सलामत। मतलब देखा जाए यहाँ पर इसके अकॉर्डिंग तो जो हमारा ये ड्रग था, मान लो कोई बंदा था, इसकी डिज़ायर, इसकी ये इच्छा थी कि हमारा इसमें अंदर जा सके, लेकिन जा नहीं पा रहा था, तो ये इसके क्या हो गया, एक अनडिजायरेबल प्रॉपर्टीज हो गई। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक प्रो मोइटी को लेके आए, कोई सी भी एक मोइटी जिसने क्या किया, इसको यहाँ पर अंदर एंट्री दिलाई, और ये जो इसकी अनडिजायरेबल प्रॉपर्टी है इसको इसने डिजायर्ड में कन्वर्ट किया और इसको एकदम सही किया। वही सेम फंडा यहाँ पर होता है कि जो हमारा प्रो ड्रग होता है उसमें जो प्रो होता है वो एक्चुअल में क्या करता है, वो इस ड्रग को अपने साथ बाइंड करके और यहाँ कहीं भी कोई अनडिजायरेबल प्रॉपर्टी होती है, जैसे मान लो किसी को एंट्री नहीं है, या मान लो कोई टॉक्सिक ज़्यादा है, या मान लो किसी में कोई इरिटेशन ज़्यादा कर रहा है, किसी की एब्जॉर्प्शन अच्छी नहीं है, कोई केमिकल इनस्टेबल हो गया है, किसी की एक्वा सॉल्युबिलिटी, जो मैंने आपको एग्जांपल बताया कि मान लो किसी की सॉल्युबिलिटी अच्छी नहीं है, तो जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं उन सबको वो ओवरकम करेगा और ईजिली उसको एंट्री दिलाएगा और जो कोई भी उसकी प्रॉपर्टी उन सबको ठीक करेगा। तो इस तरह ये चीज़ हमारे यहाँ पर काम करते हैं। आई होप आप लोग ये एकदम क्लियर समझ गए होंगे और कैसे बनाते हैं। तो ये स्ट्रक्चर आप बनाकर आना अगर आपके लिए डिज़ाइन वाला कंसेप्ट आता है तो। तो यहाँ पर आप इसको पूरा समझ गए होंगे। बाकी जो प्रोमोइटी है वो हमारी कैसी होनी चाहिए, तो वो आइडियली सेफ होनी चाहिए, मतलब ये सेफ हो तभी तो भाई इसको सेव करेंगे, ये सेफ हो। अब मान लो रैपिडली एक्सक्रीट हो जाए बॉडी से, अब सिंपल एग्जांपल समझो, मान लो यहाँ पर था, अब ये लड़का अपने पापा को बुला लाए कि भाई मुझे एंट्री दिलाओ, तो क्या उसके पापा एंट्री दिलाएंगे? वो भाई इसको मारेंगे और बेटा नाइट क्लब में जाओगे, इसकी बहुत ज़्यादा पिटाई कर देंगे। तो अब इसकी एंट्री यहाँ हुई नहीं हुई ना, तो इसीलिए यहाँ पर जो प्रोमोइटी होनी चाहिए ना वो ऐसी हो जो सेफ हो। यहाँ पर वैसे तो सेफ है फादर, लेकिन इस टाइम पर सेफ नहीं है क्योंकि वो इसको एंट्री नहीं दिलाएंगे। तो ये हमारे क्या होने चाहिए, सेफ होने चाहिए एक्चुअल में। उसके बाद ये क्या होने चाहिए, रैपिडली एक्सक्रीटेड, यानी कि बॉडी में ऐसा नहीं है कि ये अंदर पहुंच के इस लड़के को डिस्टर्ब करने या वो इंजॉय करने तो रैपिडली बाहर हो जाए बॉडी से, जो भी उसका काम है वो जल्दी बाहर निकल सके। तो इस तरह ये कुछ इसकी प्रॉपर्टीज़ हो गई। बाकी जो कोई भी हम मतलब जो चूज़ करते हैं प्रोमोइटी, वो वही मैं बता रहा हूँ, वो हम करते हैं किसी भी डिजीज़ की स्टेट के अकॉर्डिंग। जैसे मान लो हमको कोई दवा बनानी है तो वो किसके लिए बना रहे हैं, उस पर्पज़ के हिसाब से हम उस प्रोमोइटी को यूज़ करते हैं। जो बेसिकली मैं यहाँ आपको समझा रहा कि हमको चाहिए यहाँ नाइट क्लब में एंट्री, तो इसके लिए वो जो लड़का है वो अपने पापा को बुला के नहीं लाएगा, क्योंकि भाई वो एंट्री नहीं दिलाएंगे, वो उसको एग्जिट कर देंगे, उसको और ज़्यादा पिटाई लगेगी घर पे डंडों वगैरह से। तो यहाँ पर हमको इसी सिचुएशन के अकॉर्डिंग, जो बीमारी है, डिजीज़ है, उसके अकॉर्डिंग हमको प्रोमोइटी सिलेक्ट करनी होती है कि कौन सी हम वहाँ पर यूज़ करेंगे। अब लोगों के मन में कंफ्यूज आ रहा होगा कि ये प्रोमोइटी एक्चुअल में है क्या। तो प्रोमोइटी कुछ नहीं है, हमारे सिंपल क्या होते हैं, कुछ फंक्शनल ग्रुप होते हैं जो बेसिकली उस ड्रग के साथ जुड़कर उसको इनएक्टिव बनाते हैं। अब कैसे, अगर आपको याद हो जो हमने मेटाबॉलिज्म पढ़ी थी, मेटाबॉलिज्म सिंपल वही फोर्थ सेमेस्टर में पढ़ा आपने, अभी भी पढ़ेंगे आप, बायोफार्म में पढ़ भी चुके होंगे। तो उसमें जो रिएक्शन थी फेज वन फेज टू में, तो उसमें क्या हो रहा था, ऑक्सीडेशन रिएक्शन में क्या हो रहा था, ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा रहे थे। हाइड्रोलिसिस में क्या हो रहा था, एच टू ओ के साथ रिएक्शन करा रहे थे। कुछ थी ग्लूकोरोनिक एसिड था, उसमें क्या करा रहे थे, कंजुगेशन करा रहे थे। तो वो सब बेसिकली क्या हो रहा था, उसमें हम फंक्शनल ग्रुप को ऐड करा के उस ड्रग को इनएक्टिव में कन्वर्ट कर रहे थे। सेम फंडा यहाँ होगा कि कोई भी हमको प्रोडक्ट बनाना तो प्रोमोइटी है ना, वो ऐसे देखा जाए तो एक फंक्शनल ग्रुप ही है और वही बेसिकली prodrug बनाने के लिए हमारी रिस्पॉन्सिबल है, क्योंकि वही क्या करेगी, हमारी एक्टिव से इनएक्टिव में कन्वर्ट करेगी ड्रग को। अब इसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं कोई भी कार्बोक्सिलिक ग्रुप को, कोई हाइड्रोक्सिल ग्रुप को, कोई अमीन ग्रुप को, कोई फॉस्फेट ग्रुप को या कोई कार्बोनिल ग्रुप को। और भी बहुत सारे हैं, बुक के अंदर जाके अच्छे से देख लेना, ठीक है, मैंने ज़्यादा यहाँ पे नहीं लिखा। इसके बाद हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिव के बारे में। मतलब देखा जाए सिंपल कि उद्देश्य क्या होते हैं हमारे इसके। तो देखो वैसे अगर यहाँ बताया जाए तो ऑब्जेक्टिव और application हमारे काफ़ी हद तक सेम हो जाते हैं। तो अगर आप भूल जाओ, अभी बता रहा हूँ, तो आप ऑब्जेक्टिव को application में थोड़ा बहुत लिख सकते हो, थोड़ा बहुत इधर करके, तो एग्जाम में आपकी बहुत हेल्प होगी। तो इस तरह आप थोड़ा मैनेज करना सीखो। मेन है आपके एग्जाम में अच्छे नंबर लाने हैं, आपके पेपर प्रेजेंटेशन कैसा है, आप उसमें लिख कर कैसे आते हो क्वेश्चन। मान लो आपने यहाँ पर लिखी ये लाइन, तो आप चाहो तो अगर आपका पेज नहीं भरा तो आप इस लाइन को उठा के इस जगह भी लिख सकते हो, यानी कि दूसरे पेज पर कहीं एक आध जगह चिपका सकते हो, चल जाता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो इस तरह आप कर सकते हो रिलेवेंट। तो ऑब्जेक्टिव की अगर बात करें तो पहले मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह लिखे हैं कि आपको याद रहे। तीन बातें लिखी हैं। पहला हमारा आता है फार्मास्यूटिकल ऑब्जेक्टिव, सेकंड हमारे आते हैं फार्माकोकाइनेटिक ऑब्जेक्टिव और थर्ड हमारे आते हैं फार्माकोडायनेमिक ऑब्जेक्टिव। अब फार्मास्यूटिकल है तो देखो फार्मास्यूटिकल्स में क्या क्या चीज़ें आती हैं, कोई भी जो ड्रग है उसकी प्रॉपर्टीज़ आती हैं। तो कोई ड्रग है तो उसकी जैसे सॉल्युबिलिटी हो गई, केमिकल स्टेबिलिटी हो गई, ऑर्गेनोलेप्टिक प्रॉपर्टीज़ हो गई, और जो ड्रग हम जब इंजेक्ट करेंगे तो इरिटेशन और पेन ना करे। तो बस इसी के बेस पे आपको ये नाम याद रखना है और इसी के बेस पे आप अंदर की चीज़ें लिखाओगे कि टू इंप्रूव, सब कुछ हमको इंप्रूव ही करना है, खराब कुछ नहीं करना, बस इंप्रूव है तो बस लिखते जाओ, to improve solubility, to improve chemical stability, to improve organoleptic property, to improve मतलब सॉरी यहाँ पर डिक्रीज करेंगे हम, To decrease the irritation and pain. तो इस तरह आप यहाँ बना के लिख सकते हो। फिर सेकंड आता है फार्मेकोकाइनेटिक प्रॉपर्टी। तो इसके अंदर क्या आती है हमारी एडीएम ही आती है, एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म। तो सिंपल लिखना है यहाँ पर टू इंप्रूव एब्जॉर्प्शन। अब मेटाबॉलिज्म में क्या करना है कि हमें प्री सिस्टमेटिक मेटाबॉलिज्म को रोकना है। प्री सिस्टमेटिक मतलब क्या है कि मान लो कोई भी जो हमारा ड्रग है वो हमारा एब्जॉर्प्शन से पहले अगर मेटाबोलाइज हो रहा है, यानी कि ब्लड में पहुंचने से पहले अगर मेटाबोलाइज हो रहा है तो भाई उसका तो फिर काम ही नहीं रहेगा कोई, तो उस चीज़ को हमें यहाँ पर रोकना है। तो वही हमारा कहलाता है यहाँ इंप्रूव करने के लिए हम उसको prodrug में कन्वर्ट करते हैं। थर्ड हमारा आता है फार्मेकोडायनेमिक। तो फार्मेकोडायनेमिक यानी कि इसमें बेसिकली कौन सी बातें होती हैं, एक्शन वाली बातें होती हैं, जो थेराप्यूटिक रिस्पॉन्स है। तो सिंपल है कि टू प्रोवाइड द डिजायर्ड, जो हमको चाहिए वो थेराप्यूटिक और फार्माकोलॉजिकल रिस्पॉन्स देना है और उसको इंप्रूव भी करना है, यानी कि सिंपल लिख सकते हो to improve the pharmacological response. उसके बाद देखा जाए तो to reduce toxicity and adverse effect को हमें क्या करना है, रोकना है। तो ये आप यहाँ पर इसकी वो समझ गए होंगे। अब हमको शॉर्ट में समझना है इसकी क्लासिफिकेशन के बारे में। तो क्लासिफिकेशन में आपने यहाँ पर देसी फंडा देखा क्या कि कोई भी ड्रग है उसके साथ हम एक प्रोमोइटी जोड़ेंगे या कोई फंक्शनल ग्रुप, उसके साथ वो ड्रग हमारा इनएक्टिव हो जाएगा, जो भी उसका एक्टिविटी है वो हमारी पूरी होगी, प्रॉपर्टी डिजायर्ड वाली हो जाएगी। उसके बाद जो प्रोमोइटी है वो हमारी अलग हो जाएगी और ड्रग अपना काम करेगा। और ये जो अलग होंगे वो होंगे किसी केमिकल रिएक्शन या एंजाइमेटिक रिएक्शन या मेटाबॉलिज्म या बायो ट्रांसफॉर्मेशन या कोई एक कंडीशन है उसके द्वारा होते हैं। ये आप समझ गए। तो इसमें बेसिकली दो कंडीशन, दो हमारे मतलब क्लासिफिकेशन में दो मेथड्स आते हैं। पहला हमारा आता है कैरियर लिंक्ड prodrug, जो हमने अब तक देखा। तो इसमें बेसिकली करते क्या है, कोई भी जो हमारा ड्रग है उसके साथ हम एक इनर्ट कैरियर जोड़ देते हैं। इनर्ट मतलब आपको जरूर लिखना है, इनर्ट का मतलब है कि उसका खुद का कोई ऐसा एक्शन नहीं होगा जो उस ड्रग को ख़राब कर सके। तो इनर्ट कैरियर को हम उस एक्टिव ड्रग के साथ जोड़ देते हैं और फिर वो एक्टिव ड्रग हमारा कन्वर्ट हो जाएगा इनएक्टिव फॉर्म में। देन वो हमारा क्या करेगा, सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में पहुंचेगा, यानी कि बायोलॉजिकल बॉडी के अंदर जाएगा और उसके बाद वो ड्रग हमारा अगेन कन्वर्ट हो जाएगा एक्टिव फॉर्म में। कितना सिंपल है, देखो लैंग्वेज भी बहुत सिंपल है कि इन दिस इनर्ट इन दिस यानी कि इसमें हम क्या करेंगे, inert carrier is added to the active drug, active drug में इनर्ट कैरियर जोड़ेंगे तो वो हमारा जो ड्रग है वो हमारा इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा और जब वो इनएक्टिव में हो जाएगा तो बॉडी में इंट्रोड्यूस कर देंगे और जब बॉडी में वो अंदर जाएगा तो उसके बाद वो ऑटोमेटिक एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा मेटाबॉलिज्म के द्वारा या किसी एंजाइमेटिक रिएक्शन के द्वारा। सिंपल सी बात है। अब जो कैरियर ड्रग है इसमें बेसिकली क्या होता है कि देखो एक्टिव ड्रग जो हमारा हो गया पेरेंट ड्रग हो गया जो मैंने आपको बताया, प्रोमो इनर्ट कैरियर हमारा प्रोमोइटी जो अभी हम फंगल ग्रुप ऐड करते हैं वो हमारा प्रोमोइटी हो गया। इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो ये आपस में कोवैलेंट बॉन्ड के द्वारा एक दूसरे से अटैच हो जाते हैं। तो अब ये हमारा जो पूरा ड्रग है ना ये हमारा कहलाएगा prodrug. तो ये जो prodrug है वो हम एंट्री देंगे बॉडी के अंदर और एंट्री बॉडी के अंदर जाने के बाद ये हमारा एक्टिव में दोबारा से कन्वर्ट हो जाएगा और ये चीज़ें हमारी अलग हो जाती हैं। सिंपल है। उसके बाद इसमें हमारे कुछ चार मेथड आते हैं, मैंने शॉर्ट में लिखा, तो आप चाहो अगर एग्जाम में नहीं आएगा इतना बड़ा नहीं आता ये। तो डबल prodrug हो गया जिसमें क्या करते हैं हम prodrug को भी फिर से prodrug बनाते हैं, यानी कि मान लो ये prodrug बना, अब इसके साथ हम एक और प्रोमोइटी जोड़ देंगे जिससे हमारा एक डबल prodrug बन जाएगा। सेकंड आता है इसमें मैक्रोमोलिकुलर प्रोडक्ट। अब मैक्रोमोलिकुलर में क्या होगा, बड़े पार्टिकल्स। तो यहाँ पर क्या होता है कि कोई भी बड़ा पार्टिकल्स हम एज अ कैरियर यूज़ करते हैं, जैसे कोई पॉलीसैकेराइड हो गया, कोई बड़ी ग्लूकोज को ही हो गया, पॉलीसेक्राइड और वही पॉलीसेक्राइड वगैरह जोड़ देते हैं कैरियर की तरह, हमारा बड़ा ड्रग हो गया। फिर साइट स्पेसिफिक होते हैं, इसमें क्या करते हैं हम कोई ऐसा कैरियर जोड़ते हैं जो उसको स्पेशल जगह लेके जाए। अब जैसे मान लो यहाँ पर आप सिंपल आप इसको समझो, आप मान लो कहीं रोड पर खड़े हो और आपको भाई ऑटो वगैरह किसी के ले लिया और आपको रास्ता नहीं पता, आपका भाई ऑटो से बोल लो कि हमें भाई गुलाबबाड़ी चुंगी या कहीं भी जाना है, मुरादाबाद जाना वहाँ, तो वो ऑटो वाला आपको ऑटोमेटिक छोड़ कर आ जाएगा। तो वो ऑटो वाला आपके लिए कैरियर की तरह काम किया और वो ट्रांसपोर्टर की तरह भी काम कर रहा है, क्योंकि वो आपको स्पेशल जगह लेके जा रहा है। तो इस तरह हमारे जो लगते हैं वो हमारे कहलाते हैं कैरियर, साइट स्पेसिफिक वाले। अब इसमें हमारा फोर्थ आता है मैचुअल प्रोडक्ट। तो देखो मैचुअल में क्या होता है कि जहाँ पे हम जो कैरियर अब तक इनर्ट यूज कर रहे थे वो इनर्ट यूज नहीं करना, हमको कोई बायोलॉजिकल एक्टिव कंपाउंड ऐड करना है। और इससे क्या होगा कि वो हमने यहाँ ऐड किया तो दोनों आपस में मिलकर क्या हो गए, प्रोड्रग हो गए, यानी कि दोनों इनएक्टिव हो गए। लेकिन बॉडी में जाने के बाद क्या होंगे, दोनों अलग होंगे और दोनों ही अपना एक्शन शो करेंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ पे दिख रहा होगा बेनोराइलेट, तो ये हमारा एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड में प्लस पैरासीटामोल दोनों में जाके कन्वर्ट हो जाएगा और दोनों ही जाके फिर अपना एक्शन शो करेंगे। और ये हमारा एक्चुअल में क्या है, प्रोड्रग है। सॉरी आवाज़ थोड़ी गड़बड़ हो गई इतने टाइम से बोलते बोलते, तो बस इसमें हो जाता है। अब सेकंड हमारा इसमें क्लास आता है बायो प्रीकर्सर, या इसको हम मेटाबॉलिक प्रीकर्सर भी बोलते हैं। अब इसमें बेसिकली क्या है कि इसमें हम कोई कैरियर यूज़ नहीं करते। इसमें क्या करते हैं कि जब भी हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे होते हैं उस टाइम पर हम कोई सा एक साल्ट या कोई मॉलिक्यूल्स उसमें ऐड कर देते हैं और वो बेसिकली क्या हो जाता है, वो इनएक्टिव हो जाता है और उसके बाद वो प्रोडक्ट बन जाता है। एग्जाम्पल जैसे प्रोंटासिल है, तो ये एक हमारा प्रोडक्ट होता है जो इनएक्टिव फॉर्म में होता है, बॉडी में जाएगा और उसके बाद मेटाबॉलिज्म हो जाएगा, उसके बाद ये हमारा सल्फेनिलाइट्स में कन्वर्ट हो जाएगा जो बेसिकली एंटीबैक्टीरियल की तरह हमारा काम करता है। तो ये हमारा इसका एग्जाम्पल हो गया। तो शॉर्ट में आप इसकी क्लासिफिकेशन को समझ गए होंगे। अब हम इसमें लास्ट समझते हैं एप्लीकेशन ऑफ प्रोडक्ट, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ सकती हैं। तो देखो इसको मैंने कुछ इस तरह बताया है कि आप ये शॉर्ट देखने में लग रही होंगी, लेकिन आप इसको काफ़ी ज़्यादा लेंथी में लिख सकते हो। तो यहाँ पर पहले हमारी आती है फार्मेकोकाइनेटिक एप्लीकेशन। अब देखो जो फार्मेकोकाइनेटिक है इसमें मैंने इसीलिए लिखा फार्मेकोकाइनेटिक है तो वही आपकी आएगी, इसमें बायोलिटी आएगी, सॉल्युबिलिटी आएगी, तो वही चीज़ है। तो इंप्रूव करने के लिए बायोलिटी को, ड्रग सॉल्युबिलिटी को, साइट सिलेक्टिव ड्रग डिलीवरी को, लॉन्गर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन के लिए हम उसको सस्टेन रिलीज बना सकते हैं, एंट्री कोटेड बना सकते हैं, टॉक्सिसिटी को कम करने के लिए। और वही अगर आपको और भी लिखने हो या आपको याद ना आए तो जो आपके ऑब्जेक्टिव है इसमें भी यही सब हो रहा था कि इंप्रूव कर रहे हैं, डिक्रीज कर रहे हैं इरिटेशन पेन, तो इन सबको भी आप यहाँ पर इंक्लूड कर सकते हो, ज़्यादा फर्क आपका नहीं आने वाला। अब कुछ आपको जो है वो आपको अच्छे से समझनी पड़ेंगी प्रॉपर्टीज जो हमारी आती हैं फार्मास्यूटिकल एप्लीकेशन। अब फार्मास्यूटिकल्स हैं तो वो हमें बेसिकली ड्रग के बारे में बात करेंगे। तो पहले आती है ड्रग की टेस्ट मास्किंग वाली। अब मान लो कोई कोई ड्रग ऐसे होते हैं जो काफ़ी ज़्यादा कड़वे होते हैं और उनको हम ऐसे यूज़ खा नहीं सकते, तो उनको इंप्रूव करने के लिए हम प्रो ड्रग का यूज़ करते बनाते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे हमारा क्लोरामफेनिकॉल है, तो क्लोरामफेनिकॉल अभी अभी तो आपने पढ़ा थोड़ी देर पहले, तो वो थोड़ा सा क्या होता है, बिटर होता है टेस्ट में। तो उसमें हम क्या करेंगे यहाँ पर कि क्लोरामफेनिकॉल के साथ हम पैल्मिटेट के यहाँ मतलब बॉन्डिंग कर देंगे सब्स्टिट्यूट, और ये जो पूरा हमारा कंपाउंड बन जाएगा इसका जो टेस्ट है वो हमारा काफ़ी अच्छा होगा। तो मतलब अच्छा नहीं, इतना बिटर नहीं होगा। तो जब हम इसको खाएंगे उसके बाद ये चीज़ हमारी अलग हो जाएगी और क्लोरामफेनिकॉल अपना एक्टिव फॉर्म में आ गया और अपना एक्शन दिखाएगा। सिंपल सी बात है।
इसी तरह हम यहाँ पर ऑर्डर मास्किंग भी कर सकते हैं, जो ऑर्डर वगैरह होता है उसको थोड़ा सा इंप्रूव कर सकते हैं। देखो टेस्ट का एग्जांपल बता दिया, इतना बहुत है। फिर आता है यहाँ चेंज ऑफ फिजिकल फॉर्म। अब फिजिकल फॉर्म का मतलब जैसे मान लो कोई हमारा ऐसा ड्रग है लिक्विड फॉर्म में है, तो उसको अगर हम दे रहे हैं तो वो अपना कुछ भी डिग्रेड हो रहा है या ज़्यादा ही एक्शन या कुछ भी दिखा रहा है, तो हम क्या करेंगे उस लिक्विड डोज को हम सॉलिड प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देंगे, और जब सॉलिड वाला खाएंगे तो वो प्रोडक्ट से बॉडी के अंदर जाके क्या होगा, इन लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा और इनएक्टिव हो जाएगा। तो इस तरह ये हमारे काम करते हैं। उसके बाद रिड्यूस पेन और रेडनेस, पेन और इसको कम करने के लिए एग्जाम्पल जैसे हमारा ये है फॉस्फेनाइटोइन है, तो ये प्रोड्रग होता है हमारा फेनाइटोइन का, जो ये जो जैसे इंजेक्शन में कभी लगाते हैं तो जो पेन होता है यहाँ पे मान लो लगाया तो बहुत ही दर्द होगा I am वाला, तो इंट्रामस्कुलर वाला, तो उस पेन को इससे थोड़ा सा कम होगा अगर हम फॉर्सीफाइटोन बनाते हैं, फॉस्फेनाइटोइन लगाते हैं तो। तो बस इसी तरह हम इनमें यूज़ कर सकते हैं। फिर इरिटेशन कम करने के लिए तो जैसे एक हमारा आता है सैलिसिलेट, ये हमारा गैस्ट्रिक इरिटेशन को कम करता है और ये हमारा सैलिसाइलेट का भी प्रोड्रग होता है। उसके बाद यहाँ बात करते हैं तो सॉल्युबिलिटी को इन्हांस करने के लिए, डिसोल्यूशन रेट को बढ़ाने के लिए हम इसका प्रोड्रग बना सकते हैं। उसके बाद कुछ केमिकल स्टेबिलिटी को इन्हांस करने के लिए, जैसे एग्जाम्पल के लिए एम्पीसिलिन है, तो एम्पीसिलिन थोड़ा सा कम स्टेबल होता है और इसका एक प्रोड्रग आता है हेटासिलिन, तो इसको अगर दिया जाता है तो ये केमिकली ज़्यादा स्टेबल होता है, तो ये अपना असर ज़्यादा अच्छा दिखाता है। तो ये सारी बातें थी। अब आप चाहो तो जैसे मैंने आज शॉर्ट में लिख दिया, आप चाहो तो इसको अच्छे से डिफाइन करके दो दो लाइनें बना के भी लिख सकते हो कि टेस्ट मास्किंग में हम क्या करते हैं कि सिंपली हम इसमें ड्रग की टेस्ट को, यानी कि we used in taste masking to improve the taste of any bitter drug, कोई भी बिटर ड्रग का हम टेस्ट करते हैं, ठीक करते हैं, बस हो गया। एग्जाम्पल आपके सामने है तो आप इससे बना के लिख सकते हो। तो I hope आप लोगों को ये पूरा प्रोडक्ट का फंडा समझ आ गया होगा। अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ। बाकी नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे अपने एंटी मलेरिया ड्रग के बारे में, और जो बस अब मतलब बहुत जल्दी आपको मिल जाएगी।